हेलो फ्रेंड्स, DawatKitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ इजी वे में दाल मखनी। ये अमूमन हर एक की पसंद है और इसको आप राइस, तंदूरी रोटी या लच्छा पराठा के संग सर्व कर सकते हैं। आइए इसको बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप साबुत उड़द दाल और आधा कप राजमा। राजमा टोटली ऑप्शनल है। इसको अच्छे से मसल मसल के यहाँ पे धो करके ओवरनाइट सोक होने को रखेंगे। सोक होने के बाद इसका कलर जो है वो ऐसा हो जाता है। अब इसको हम प्रेशर कुकर करेंगे एक बार। कुकर में मैंने इसको डाल दिया है। इसके अंदर हम इतना पानी डालेंगे ताकि राजमा और दाल अच्छे से भीग जाए। इसमें डालेंगे हम नमक। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। मैंने एक चम्मच नमक लिया है। इसको एक सीटी तेज़ आंच पर, बाकी दो से तीन सीटी धीमी आंच पे लगाई है मैंने। ये देखिए, दाल अच्छे से पक चुकी है। अगर आपकी दाल में ऊपर झाग आता है तो आप झाग को निकाल दें, अदर अदरवाइज़ ऐसे भी बना सकते हैं इसको। सबसे पहले एक पैन गरम करेंगे और पैन में मैंने लिया है तीस से पैंतीस ग्राम तक मक्खन। चूँकि ये दाल मखनी है तो इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा मक्खन का यूज़ करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से जब मक्खन गर्म हो जाए तो उसमें मैंने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट। ये तीन टेबल स्पून है और इसको हमें तब तक भूनना है जब तक कि लहसुन का कलर हल्का सा गोल्डन ना हो जाए। देखिए, लहसुन पक गया है अच्छे से, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर। ये देखिए, अब इसके अंदर मैं डालूँगी वन टीस्पून देगी मिर्च और तीन टमाटर की प्यूरी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम तब तक पकाएँगे जब तक इसमें बटर जो है वो पक कर के ऊपर की तरफ ना आ जाए। ये देखिए, मसाला अच्छे से पक चुका है। इसमें हम नमक डालेंगे। नमक देख के ही डालिएगा क्योंकि दाल को उबालते समय भी हमने नमक डाला था और जो बटर होता है वो भी सॉल्टी होता है। अब इसके अंदर हम बॉईल की हुई दाल डाल देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है इसका और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको दाल थोड़ी और पतली करनी है तो आप इसके अंदर एक कप गर्म पानी भी डाल सकते हैं, क्योंकि इसे थोड़ा बॉईल होने के बाद इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो नॉर्मल हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर आकर इसके अंदर एक कप गर्म पानी डाला है और इसको बॉईल आने के बाद ये देखिए इसको मैं हल्का सा प्रेस कर रही हूँ ताकि हल्का सा घुट जाए दाल और इसके इसे उबाल आने लग जाएगा इसमें। उसके बाद इसको हम दस मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे। और मैं इसे वापस से मक्खन डाल रही हूँ। यहाँ मैंने वापस से तीन टेबल स्पून मक्खन डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जितना मक्खन डालेंगे ये उतनी ही टेस्टी होगी। ये आपकी इच्छा अनुसार है कि आप इसमें कितना बटर डाल सकते हैं।
ये देखिए, हमें इस दाल को कंटिन्यूस चलाते रहना है। अगर आप नहीं चलाएंगे इस स्टेज पे आकर तो दाल का लगने के यानी चिपकने के चांसेस होंगे, जिससे इसका स्वाद ख़राब हो सकता है। ये देखिए, बॉयल अच्छे से आ चुका है। दाल हमारी अब अच्छे से बिल्कुल रेडी हो चुकी है, प्रॉपर कंसिस्टेंसी में आ चुकी है, अच्छे से घुट चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे गैस बंद करके। मैंने यहाँ पे ढाई चम्मच फ्रेश मलाई डाली है, आप क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप फ्रेश मलाई या क्रीम नहीं डाल रहे हैं तभी भी इसका स्वाद जो है वो बहुत ही टेस्टी होगा। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब एक तरफ मैं इसका तड़का बनाऊंगी। दोस्तों, इस ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं। मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून घी में एक चम्मच देगी मिर्च डाली है और इस तड़के को मैंने ऊपर से लगा दिया है। ना ही इसमें कस्तूरी मेथी जाती है और ना ही इसमें प्याज जाती है। और अगर आपका प्याज डालने का मन हो तो आप इसको महीन अच्छे से चॉप करके शुरुआत में ही उसको पका सकते हैं। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, ऐसी ही कंसिस्टेंसी इसकी होती है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें और बहुत ही बढ़िया दाल बनके तैयार हुई है। इसको लाइए सर्व करते हैं। और सर्विंग के बाद आप इसके अंदर आप इसको क्रीम और बटर के साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। ये देखिए। तो दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friends.